प्रिये दोस्तों, प्रभु ये इशु के नाम में नमस्कार, शास्त्री जानसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ. शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवन सहज भाशा में प्रवचन के लिए जगत्व प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आप से छूट न जाए उसके लिए इस पाठ़े माला को सबस्क्राइब कर लें। सबस्क्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सबस्क्राइब बटन दिखता है। पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हूग गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस् आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी प्रभु ने मनिश को सृष्टी करके इस लगभग असीमित विश्व में रखा है और इस विश्व में आप जहां भी देख लें वहां पर प्रभु की शक्ती प्रभु की सामर्द को देख सकते हैं यह हम समझ सकते हैं कि यह सर्व शक्तिमान प्रभु का कारिय है कि इतना बड़ा विश्व जो मनिश की बुद्धी से परे है उसकी सृष्टी उनने की है जब मनिशी एक बार इन बातों को समझ लेता है तो उसकी जिम्मेदारी है कि प्रभू के सामने साश्टान बिरकर प्रभू को प्रणाम करें प्रभू की आराधना करें लेकिन मनिश की कुछ आदत ये है कि सर्विशक्तिमान प्रभू की आराधना करने के बदले प्रभू के द्वारा बनाए गए चीजों की आराधना करता है और ये हमने पहले अध्याए में देखा कि सर्विशक्तिमान को स्रिष्टि करता को जानने के बावजोद मनिश्य स्रिष्टि करता के आराधना करने के बदले स्रिष्टि की आराधना करता है इसको प्रभू बहुत ही गलत मानते हैं और इसका रिजल्ट यह है कि मनिश को उसके कुकर्म पर प्रभू छोड़ देते हैं ये बात मैंने आपको ये बात भी याद दिलाई थी कि इस सत्संग में या इस सभा में हम इस बात पर बहुत ज़ादा जोड़ देते हैं कि मनश को स्रिष्टी करता की आराधना करनी चाहिए ना कि स्रिष्टी करता ने जो बनाया है उसकी आराधना इस कारेंड इस सत्संग में जब आप आते हैं यहां प्रभु ईश्व का कोई चित्र सामने आप नहीं पाते हैं क्यों? इसलिए कि चित्र रग दो तो वो जो सर्वेव्यापी ईश्वर है उस ईश्वर की आराधना के बदले हमारा सारा ध्यान उस चित्र की तरफ जाता है यहां कोई सूली भी नहीं है इस सत्संग में इसलिए कि यदि हम एक सूली टांग दें तो सूली पर जिस प्रभु ने मेरे और आप के लिए अपने जीवन अर्पित किया था उस प्रभु की तरफ ध्यान जाने के बदले सारा ध्यान इस सूली की तरफ जाता है हम ऐसे किसी भी वेक्ति को ऐसा कोई कारिय नहीं करना चाहिए जिसके कारण सुरिष्टी करता को जो आदर मिलना चाहिए वो सुरिष्टी करता को ना देते हुए हम स्रिष्टी को स्रिष्टी करताने जो बनाया है उस स्रिष्टी को हम ध्यान देने लगे या स्रिष्टी की आराधना करने लगे आगे के अध्यायों में हमने ये भी देखा था कि जब मनिश को इस बात का बोध हो जाता है कि मैं पापी हूँ तो कई बार उसकी इच्छा होती है कि दूसरे की बुराई करो, दूसरे के पाप सामने लाओ और उसके द्वारा अपने आप बचने की कोशिश करो प्रभू का वचन यह याद दिलाता है कि कोई भी व्यक्ति दूसरे की बुराई करता है तो उसे वो आप स्वयम अच्छा सिद्ध नहीं हो जाता है हमने ये भी देखा था इस पुस्तक में कि इस संसार में सब पापी हैं पाप की सजा है मृत्यू लेकिन ये पुस्तक हम को याद दिलाती है कि प्रभू यीशू के द्वारा हमको नया जीवन प्रभू एक वरदान एक तोख़े के रूप में देते हैं आज इस मंडली में जितनी लोग बैठे हैं इसमें से कई ऐसे हैं जिन्होंने प्रभू यीशू के द्वारा ये नया जीवन पाया है वे प्रभू के पास गए प्रभू के सामने मान लिया कि प्रभू मैं पापी हूँ मैं ये मान लेता हूँ कि आपने मेरे लिए सूली पर अपना बलिदान दिया और इस कारण मैं आपको अपना मुक्तिदाता मानता हूँ इस तरह से प्रभू को मुक्तिदाता मान कर इन लोगों ने इस नई जीवन को पाया है जिनने नया जीवन पाया है उनके बारे में मैंने याद दिलाया था कि आत्मिक रूप से प्रभू यीशू के साथ एक शरीर के रूप में जोड दिये गए हैं और इसलिए जब प्रभू मनिश को देखते हैं तो मनिश को एक पापी के रूप में या एक शमा किये हुए पापी के रूप में नहीं प्रभु ईशु की धार्मिक्ता से पूरी तरह से आवरण या कवर किये हुए एक धर्मी व्यक्ति के रूप में देखते हैं प्रभु के वच्छन से हमने ये भी देखा था कि इस तरह से प्रभु ईशु के द्वारा जो नया जीवन मिला है प्रभु की जो धार्मिकता हम को मिली है इन सब की गवाही दूसरों के सामने देना जरूरी है जब कोई आदमी या दावा करता है कि मैं MSC पास हूँ तो उसको मार्कशीट अपने पास रख लेनी चाहिए जिससे कि कल को यदि वो किसी नौकरी के लिए जाए और इंटर्विव में वो पूछे कि तुमने क्या पढ़ाई की है जी साब मैं MSC हूँ और मैंने मार्कशीट की कॉपी उदर एप्लिकेशन के साथ लगा दी है तो जब इंटर्विव लेने वाला उसको अलट पलट कर देखता है तो कहता है कि अच्छा ठीक है कॉपी तो तुमने यहां रखी है लेकिन असल MSC की मार्कशीट मुझे दिखा सकते हो क्या तब मेरी आपके क्या जिम्मेदारी बनती है कि वो असली मार्कशीट उसके सामने हाजर करे उसी तरह से जब हम संसार के सामने ये दावा करते हैं कि मैंने प्रभू ईशु को मुक्तिदाता की रूप में ग्रेंड किया है मैंने प्रभू के द्वारे नए जीवन पाया है तो संसार ये देखना चाहता है कि अच्छा इस बात का क्या प्रमान तुम हमारे सामने रख रहे हो इसके लिए प्रभू ईशु ने स्वयम ये आग्या दी थी कि जिसने भी प्रभू ईशु को मुक्तिदाता की रूप में ग्रहन किया है वो बप्तिसमे से होकर गुजरे बप्तिसमा एक प्रक्रिया है जहां पर प्रभू का दास जिसे बप्तिसमा लेना है उसको लेकर पानी में उतरता है उससे पूछता है कि है मेरे पुत्र तुम तुमने प्रभु ईशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहंड किया है क्या जब बोलता है कि जी हाँ मैंने ग्रहंड किया है तो दो तीन प्रश्ण पूछता है और सबसे आखर में पूछता है कि यह बबतिस्मा तुम किसी की जो और जबरदिस्ती के कारेंड ले रहे हो या अपने स्वयम की इच्छा से और जब आप कहते हैं कि मैं अपने स्वयम की इच्छा से या बबतिस्मा लेता हूं तो संसार के सामने एक प्रमान के रूप में वो रभु का दास आपको मैं मेरे पुत्र या पुत्री मैं तुमको प पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से वबतीसमा देता हूं कहकर उसको पानी में डुबा देता है। वो बहुत सारी बातों को बताता है जो आज हम उस पर फोकस नहीं करेंगे क्योंकि आज हमारा विशे कुछ और है ये सारी बाते मैंने रिव्यू के रूप में आपको बताई है। फॉल फाइनल एयर के आसपास था, तब मैंने मेरे पिताजी बहाँ पर प्रचारक थे उनसे कहा कि मैं बबतीसमा लेना चाहता हूं। मंडली में मुझसे पूछा किया क्यों लेना चाहते हो जब सारा कारेंट मैंने बताया तो मेरे फादर वहाँ पर प्रभु के सेवक थे उन्हें ने स्वयम मुझे इस प्रक्रिया मैंसे होकर गुजारा तब मैंने सारे संसार के सामने गवाही दी कि हाँ मैंने प्रभु एश्य को मुक्ति दाता के रूप में गृहन किया है और उसके प्रमान के रूप में प्रभु ने जो आग्या अपने बच्चों को दी है मैं उस आग्या का पालन कर रहा हूँ इसके बारे में और भी बहुत सारी बाते हैं जो प्रभु ने मदद की तो समय आने पर हम देखेंगे आज साथवे पद से, साथवे अध्याय से हम एक चीज देखना चाहते हैं वो है मेरे और आपके मन के अंदर जो संगर्ष चल रहा है आप कहेंगे संगर्ष, कैसे संगर्ष की बाग कर रहे हैं एक्शली दर असल जिसने भी प्रभु ईशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया है उसने प्रभु को जिस समय उसने मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया था उस समय उसको प्रभु ने एक नया जीवन दान किया उसको अपना बच्चा बनाया उसको आत्मिक रूप से अपने शरीर के साथ एक कर दिया लेकिन उसका शरीर तो नहीं बदला जिस शरीर में उसने जन्म लिया था वो शरीर तो नहीं बदला और जिस नश्वर शरीर में उसने जन्म लिया है उस पाप सोभाव को तो प्रभू ने नहीं बदला इस कारण अब जिसने भी प्रभू ईशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहण किया है उसके अंदर ये दोनों नेचर आपस में लगातार संगर्श करते है इसके बारे में पिछले हथे मैंने जरासाप आपको हिंट दिया था कि जिसे मद्यपान के आदत है जिसे धूम्रपान के आदत है जिसे तंबाकु खाने के आदत है वो इसको छोड़ देता है तो भी उसके बाद कई महीनों तक और कुछ लोगों के जिवन में कई सालों तक संगर्ष चलता है जरासा टेस्ट कर लो जरासा एक बार खीच लो जरासा एक बार गटक लो, कुछ नहीं होगा और ऐसे ये संगर्ष चलता ही रहता है मैं बहुत अच्छी तरह से इसलिए जानता हूँ कि मेरे फ्रेंड्स में से कई लोग है जो इनादतों को छोड़ना चाते है मैं उन लोग की बात कर रहा हूँ जिनके साथ मैंने नौकरी की थी यूनिवर्सिटी में लेकिन कितना भी संगर्ष करें छोड़ दें अगले हफते जब कोई और आपको आफर करता है तो अन जाने उसकी तरफ खिचाव हो जाता है ये एक अच्छा उदाहरन इस बात का कि एक चीज को छोड़ कर जब हम एक नए जीवन में प्रवेश करते हैं तो हमारा नए जीवन और पुरेन जीवन इनमें आपस में लगातार संगर्ष चलता रहता है इसके बारे में रोमियों की पत्री सात्वी अध्याय के चौदहवेश पत्र से आगे प्रभु का वच्छन बहुत सारी बातें बताता है जो इस तरह से है पंद्रवेश पत्र में हम देखते हैं जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता क्योंकि जो मैं चाहता हूँ वो नहीं किया करता परन्तो जिससे मुझे ग्रणा आती है वो करता हूँ ये एक ऐसे व्यक्ति की व्यता ऐसे व्यक्ति का दर्द प्रभु का वचन वर्नन करता है जिसने प्रभु ईश्व को मुक्ति दाता के रूप में ग्रेंड कर लिया अब ग्रहन करने के बाद वो प्रभू की संतान हो गया उसके अंदर एक नया स्वभाव आ गया लेकिन ये नया स्वभाव और जो पुरेना स्वभाव है अब इनमें आपस में संगर्ष चल रहा है और हर विश्वासी हर इश्वर के बच्चे के मन में ये संगर्ष लगातार चलता रहता है वो अपने नये स्वभाव के कारण अच्छे कारी करना चाहता है ऐसे कारी करना चाहता है जो प्रभू को पसंद है जो पवित्र है जो उस व्यक्ति के लिए उचित है जो उसके लिए उपियुक्त है लेकिन उसका पुराने नेचर, पुराने स्वभाव, पाप से बरावा स्वभाव, बार-बार कहता है, अरे एक बार, एक बार की तो बात है, जस्ट एक बार, कोशिश तो करके देखो, अरे जरा उसका स्वात तो देखो, उसका टेस्ट तो देखो, और कई बार क्या होता है, क तेस्ट देखने के बहाने हम उसमें पूरी तरह से फस जाते हैं इसका उदाहरेंड मैंने आपको दिया था चूहा केरल में चूहेदान को जब लोग फिच करते हैं तो क्या करते हैं नारियल के एक टुकड़ा लेते हैं उसको आग पे भून लेते हैं भूनने के बाद आत्मी भी खा सकता है, ये बात मैं याप दिला दूँ, यदि आपको लगे कि चूहे को क्या टेस्ट आता होगा, तो आप भून कर देख सकते हैं, नारिल के टुकडे को प्रॉपरली आग पे भून दिया जाए, तो ऐसी सुगन निकलती है, कि आदमी होने लगता है, तो फिर जैनवर की बाद तो कुछ और है, तो जब चूहा इधर बर जाता है, और जब ये सुगन पाता है, तो चूहा खीचा चला जाता है, खीचा चला जाता है, उसको लगता है कि जाके, मैं एक बार मुँ मारके, उसमें से एक अच्छा सा टुकडा कोड़ के वापस चला जाओंगा अपने बिल में लेकिन ऐसा नहीं होता है जैसे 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 वो चूहेदान में उस नारियल के पीस के पास चलता जाता है चलता जाता है वैसे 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 उसकी आजादी खो जाती है और एक पर वो चूहेदान में प्रवेश करता है तब भादान बंदो चुका होता है अब चाहे वो खाए या ना खाए बाहर नहीं जा सकता है इसी तरह से एक विश्वासी जब उसके जीवन में संगर्श होता है कि मैं अपने नए स्वभाव के एनसार कारी करूं या पुराने स्वभाव का जो आकर्शन है उसका जो खिचाव है कि मुझे जो लालच दे रहा है वो मुझे जो लुभा रहा है उस लुभाने वाले बाग की तरफ जाओं क्या तो इस बात को न भूलें कि फसने के chances बहुत ज़्यादा है कोई भी व्यक्ति आग से खेल नहीं सकता है नहीं नहीं आग से जो खेलेगा वो जल जाएगा बिज बिजली से आप नहीं खेल सकते, बिजली से जो खेलेगा वो बुरी तरह से जल जाएगा, इवन खतम हो जाएगा, उसी तरह से जिसने प्रभु ईशु को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहंड किया है, उसे पाप के साथ खेलना नहीं चाहिए, पाप के साथ कोई व्यभार र कहता है कि मैं जो करना नहीं चाहता, वो करता हूं, और जो करना चाहता हूं, वो नहीं कर पाता, ऐसे आगे, अगले लगबक 10 पदों में, इस बात का डीटेल दिया हुआ है, कि मेरे अंदर जो पाप का स्वभाव बसा हुआ है, वो बार बार मुझे वापस पाप की तरफ क खीचता है देखे बीसवे पत में बीसवे पत के आखर में लिखा है यदि मैं वही करता हूं जिसकी इच्छा नहीं करता तो उसका करने वाला मैं न रहा परंतु पाप जो मुझे में बसा हुआ है एक तरफ से मैं धर मिता के काम करना चाहता हूं दूसरी तरफ पाप मुझे अकरशित करता है और फाइनली मैं जब मेरी इच्छा शक्ती कमजोर हो जाती है तब आप मैं फस जाता हूँ यह यहां जितने भाई लोग और जितनी बहने बैठे हैं जिनों ने प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहंड किया है उन सब को आज मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि आपके जीवन में लगातार इस तरह का संगर्ष चलता रहेगा आप कहेंगे कि लगातार क्या कह रहे हैं कब तक यह संगर्ष चलेगा यह संगर्ष तब तक चलेगा जब तक आप इस नश्वर शरीर में हैं आप कहेंगे यह तो बड़ी खतरनाक बात भी मुझे लगा कि प्रभू इश्यो पर विश्वास करके जब मैं आत्मिक रूप से प्रभू में बढ़ूंगा तो दो चार साल में या चार छे आठ साल में मैं शाय दिस तरह के आवस्था में पहुँच जाऊंगा जब मैं पूर है जब आप साइकल सीक्ते हैं तो यह इस्चा करना अच्छी बाट है कि मैं कभी ना गिरूं लेकिन इच्चा करने से थोड़ी बात होती है तों सीकते में तो बहुत गिरते हैं जो एक्स्पर्ट होता ऑगि पपहर קभी अंजयने गर जाता है कभी फिसल के गिरता है और कभी जान बूच कर रिस्क लेते हैं तब गरते हैं तो यदि आपके मन में इच्छा है कि मैं ऐसा पवित्र जीवन बिताओं कि मेरे जीवन में कभी कोई गलत बात ना हो तो इच्छा करना अच्छी बात है लेकिन हमको बहुत ही प्रैक्टिकल जावाहरिक तरीके से बात को समझ लेनी चाहिए कि सिर्फ इच्छा से कुछ नहीं होगा हम थोड़ा सा जावाहरीक तरीके से सोचें इस बात को समझें कि जब तक हम इस नैश्वर शरीर में हैं तब तक वो पाप स्वभाव हमारे अंदर है और जब तक वो पाप स्वभाव हमारे अंदर है वो खिचाओ भी रहेगा और जब तक खिचाओ रहेगा तब तक इस बात की संभावना है इस बात का चैंस है कि हम कभी-कभी उस खिचाओ में पढ़ जाएंगे और पाप में फस जाएंगे ये साथ माध्याय हमको इस बात का याद दिलाता है तो सवाल यह है कि प्रभु का बच्चन क्या हमसे कहना चाहता है प्रभु का बच्चन ये याद दिलाना चाहता है कि प्रभु के बच्चे इस बात को समझें कि उनके अंदर दो प्रकार का सोभाव एक नया सोभ तो पुरहना सोबावड़गे करें, जैसे ही नीन आपके ओपर हावी हो जाती है उस तरह से प्रभु का बच्चा एक मसीही प्रभु का शिष्य उसको अपने पूरे जीवन बर आत्मिक होश औहास में रहना चाहिए ऐसा कैसे रह सकता है उसके लिए जरूरी है कि दिन रात वो प्रभू के वचन पर ध्यान करे ये जरूरी है कि दिन रात प्रभू के वचन पर मनन करे मनसा वाच्या कर्मना प्रभू के वचन पर ध्यान दे और इतना ही नहीं ऐसी लोगों से दूर रहे जो उसको खीच सकते हैं ऐसी बातों से दूर रहे जो उसको खीच सकते हैं जो उसको गलत रास्ते पर ले जा सकते हैं इतना ही नहीं एक विशेश बात पर एक विशेश बात को याद रखे आपनी जीवन के लिए वो मनुश पर ना नुर्भर करे ना तो मनुश पर ना मनुश के मदद पर ना मनुश क शिट्षा पर, आप कहेंगे शास्त्री सरापया क्या कह रहे हैं तो इसका मतलब यह है क्या कि हम आप जो कह रहे हैं उसको ना सुने, देखिए, यदि मैं जो कह रहा हूँ यदि मेरी शिट्षा हो तो इसको इसकी उपर बिल्कुल ध्यान ना दे कोई भी मनिश अपनी अच्छी से अच्छी बुद्धी से कुछ भी बताए वो सही नहीं हो सकता मेरी बात पर तब तक ध्यान दे जब तक मैं प्रभू के वच्चन का सही सही व्याख्यान कर रहा हूँ आप कहेंगे ऐसा कैसे पता चलेगा कि आप प्रभू के वच्चन का सही व्याख्यान कर रहे हैं अरे प्रभू का वच्चन आप सब के पास है आपकी मातर भाष्या में उसको पढ़कर देखिए उसको बार बार पढ़िये देखिए कि मैं जो कह रहा हूँ वो इस वच्चन के अनसार है क्या तो इसका मतलब यह हुआ कि जो प्रभू का बच्चा है जो प्रभू की संतान है यदि उसे अपना जीवन सही तरीके से बिताना है तो उसे प्रभू के वच्चन पर ध्यान देना होगा प्रभू का वच्चन को इस सिखाता है तो उसे सुनना होगा और बार बार प्रभू के वच्चन को खोल कर उसको पढ़कर देखना होगा कि प्रभू के वच्चन को जो हमें सुने गया है वो सही रीती से सुनाय गया है क्या उसकी व्याख्या सही रीती से हमारे सामने की गई है क्या हमको ये भी सोचना चाहिए इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि हमारी संगती ऐसी हो जो हमको सही रास्ते पर ले जाए ना कि गलत रास्तों पर आज जितने भाई बहनाएं हैं उन सबसे मैं एक बात पूछना चाहता हूँ क्या आपको इस बात का यकीन है कि आपके जो दोस्त हैं जिन से रोज रोज आप बात करते हैं जिन से रोज आपकी संगती होती हैं क्या ये ऐसे लोग हैं जो आपको आपके आत्मिक जीवन में प्रोचसाहित करते हैं या ऐसे लोग हैं जो आपको आपके आत्मिक जीवन से खीच कर दूर ले जाते हैं दो प्रकार के लोग होते हैं मैं कद्यापक हूँ इस लिए इस बात को मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि मेरे विद्यारतियों में से वे विद्यारती जो ऐसे लोगों के साथ friendship करते हैं जो उनको प्रोचसाहित करते हैं तो इनकी पढ़ाई बहुत सुधर जाती है और यदि आपका उटना बैटना ऐसे विद्यारतियों के साथ है जो ना तो खुद पढ़ते हैं ना दूसरे को पढ़ने देते हैं तो आपकी पढ़ाई तो बरबाद हो जाएगी मैं अपने एक दोस्त को कभी नहीं भूल सकता डॉक्टर हो गया शहर का बहुत ही प्रसिद्ध डॉक्टर था उसकी तो आदत थी कि वो डंडा लेके मेरे पीछे खड़ा रहता था हमारे घर से थोड़ा दूर था उसके चट से मेरी चट दिखाई देती थी तो जब मैं खड़की से देखता था तो वो चट से ही इशारा करना शुरू करता था किताब उठाओ चट पे जाओ और पढ़ना शुरू करो और जब उसको लगता था कि मैं आज सुनने वाला नहीं हूँ तो वहां से दोड़के घर आ जाता था कि क्यों बे तू तड़क तो हम दोनों में खूब जमके होती थी क्योंकि दोनों भरावर उमर के थे तुझा आज पढ़ने का इरादा नहीं है कि तू फेल हो जाएगा उस समय तो बुरा लगता था लेकिन आज मैं मुड़कर जब अपने हिस्ट्री को देखता हूँ तब हमेशा उस दोस्त के प्रती मेरा मन आभार से भर जाता है क्यों अरे मुझसे जबरदस्ती पढ़वाने की उसकी कोई नहीं पढ़ी थी उसकी कोई अठकी नहीं थी लेकिन उसने यह ठान लिया था कि यदि ये व्यक्ती मेरा दोस्त है तो जिस तरह से मैं पढ़ता हूँ उस तरह से इसको भी पढ़वा के ही रोंगा उसने मेरे जीवन में बहुत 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 एहसान किये हैं मुझे अभी भी याद है हम लोग जब हायर सेकंडरी में थे तो मद्धिपरदेश में अंग्रे जी विरुद दभियान चल रहा था तो सरकर ने ये नियम बना दिया कि अंग्रे जी का पेपर देना है तो दो ना मार्क्स में जोड़ा नहीं जाएगा बलकि हमने जब हायर सेकंडरी पास की तो अंग्रे जी के मार्क्स अलग से एक कॉलम में दिया जाता था वो जोड़ा नहीं जाता था तो मेरे जैसे व्यक्ति ने सुचे कि अरे जब जोड़ा ही नहीं जाता है तो काहे को मुसीबत लो काहे को जाके एक्जाम दो उसे मालूम था उसी ये भी मालूम था कि मेरी अंग्रेजी अच्छी है लेकिन मैं एक्जाम देने नहीं जाओंगा तो एक्जाम के दिन वो एक्जाम से दो घंटे पहले आके मेरे सर पे बैठ गया कि नहीं तुझे तो जाना पड़ेगा और एक्जाम देना पड़ेगा और मुझे पकड़के यबरदस्ती ले जाके उसने एक्जाम दिलवाया मुझे उससे बहुत फायदा हुआ आगे कई courses में admission के लिए जब लोगों ने देखा अच्छा 71 batch के हो 71 के batch के हो और तुमने अंग्री जी के एक्जाम दिया था और तुम्हेरे इतने number है बहुत अच्छा बहुत अच्छा तुमको हम जिरूर admission देंगे देखिए एक ऐसा दोस्त जिसने जब बरदस्ती मुझसे वो काम करवाया उसने हमेशा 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 के लिए मेरे लिए भला काम किया यदि आपके आत्मिक जीवन में आपने जो दोस्त अपने चारों तरफ बटो रहे हैं वे इस तरह के हूँ जो आपको प्रोटसाहित करते हों तो आपका आत्मिक जीवन अच्छी दिशा में जाएगा लेकिन एदि दोस्त ऐसे हो जो आपको हमेशा आत्मिक जीवन में प्रोटसाहित करने के बदले खीचते हैं तो आपके आत्मिक जीवन की विरुप दो शक्तियां होगी एक जो आपका दोस्त आपको खीच रहा है और एक आपके अंदर जो पापका स्वभाव है इसलिए जिसने भी प्रभू को मुक्तिदाता की रूप में ग्रेंट किया है उसको उससे मेरा निरूध है आज जरा दो छण के लिए अपने जीवन को मुड़ कर देख लीजे मैं फलाना जो काम करता हूँ वो मेरे आत्मिक जीवन को आगे बढ़ाता है या पीछे खीचता है मेरा फलाना दोस्ट जो सुबह से शाम तर मेरे साथ रहता है मुझसे बात करता है वो मुझे आत्मिक जीवन में प्रोथसाहित करता है आगे बढ़ने में मदद करता है या मेरे जीवन को बरबात करता है यदि वो आपके आत्मी जीवन को बरबात करता है तो आपको क्या करना चाहिए आपको उस दोस्त को पूरी तरह से हटा देना चाहिए वह यदि आपको जो खाना परोस रहा है वो खाने में चार सबजी परो भी हो जो आपको पसंद नहीं है तो आप क्या करेंगे आप कहेंगे कि वो तीन सब्जी जो मुझे पसंद है वो पर उसो चौती सब्जी मुझे नहीं चाहिए वो तुम रखो बोलेंगे या नहीं बोलेंगे मैं तो बोलूंगा मैं तो बोलता हूं क्यों इसलिए कि वो पड़ जाये तो मेरा खाना खतम, मैं खाना ही पाऊंगा। इसी तरह से हमारे आत्मिक जीवन में जो चीज हमको आत्मिक रूप से बरबात कर सकता है। पाप के लिए जरूरी है। आज सत्वे अध्याय से हमने जो बाते पड़ी उसका साराश मैं फिर से आपको बताऊं। जिसने भी प्रबो को ग्रेंड किया है वो एक संगर्ष में जीवन बिताता है। उसके अंदर जो नया सोभाव है और उसके अंदर जो पुराना पाप का स बाओ है इन में आपस में संगर्ष चलता है। यदि हम इस तरह का माहौल, इस तरह के दोस्त अपने चारों तरफ इखटा करते हैं जो हमको पाप की तरफ खीचते हैं तो हम फस जाएंगे। क्योंकि एक हमेरा पाप हमको खीच रहा है, दूसरा वो दोस्त हमको खीच रहे ह प्रबु की हर संतान की जिम्मेदारी है कि वो ऐसे दोस्त, ऐसे माहोल का अपने चारोतरफी खटा करे जो उसको आत्मिक रूप से प्रोथ साहित करे लेकिन समाप्त करने से पहले मैं एक बात और बताना चाहता हूँ, मैंने आज नए जीवन के बारे में बहुत सारी बातें बूली शायद इस सभा में ऐसे कुछ भाई या बहन हैं जिन्नों ने इस नई जीवन के बारे में पहली बार सुनाए जो पहली बार सुन रहे हैं उनके लिए पांच मिनित में मैं ये विशे समझाना चाथा हूँ वो ये है, मेरे प्रिय भाई, मेरे प्रिय बहन जिसने भी इस संसार में जन्म लिया है वो पापी है इसलिए तो बच्चे को जूट बोलना नहीं सिखाना पड़ता चोरी करना नहीं सिखाना पड़ता मारपीट नहीं सिखाना पड़ता वो अपने आप ये सब कुछ करता है क्योंकि वो पाप सुभाव के साथ जन्मा है प्रभू का वचन याद दिलाता है कि इस संसार में सब ने पाप किया है और इस कारेंड सब ईश्वर से दूर है प्रभू का वचन ये भी याद दिलाता है कि पाप की सजा है मृत्यू मतलब हमेशा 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 के लिए हम ईश्वर से दूर हो जाएंगे लेकिन प्रबू का वचन ये भी याद दिलाता है के आज से 2000 साल पहले प्रबू ने स्वयम मनिशु रूप धारिंट करके इस पौत्वी पर आकर मेरे और आप के लिए मेरे और आपके पापों की सजा के रूप में सूली पर अपने जीवन अर्पित किया अर्पित करने के तीन दिन वाद वे पुनर जीवित हो गए और प्रभू ने लोगों से का मेरे पास आओ तुमको जीवन देने के लिए मैंने अपने जीवन देन दिया इसलिए मेरे पास आओ मैं तुमको एक नया जीवन दूँगा जो भी व्यक्ति प्रभू की इस वानी को सुनकर प्रभू के पास जाकर प्रभू से कहता है प्रभू मैं इस बात को आपके वचन के द्वारा अच्छी तरह से समझ गया हूँ मैं पापी हूँ और मैं ये भी समझ गया हूँ कि आपने मेरे लिए अपने जीवन का बलिदान दिया मेरे पापों को छमा कीजिए आज मैं आपको मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन करता हूँ जो भी इस तरह से प्रभू से प्रार्थना करते हैं प्रभू उसको एक नया जीवन देते हैं तो मैं बार-बार जिस नवी जीवन, या नयी जीवन की बात कर रहा हूँ जिस उद्धर की बात कर रहा हूँ वो ये विषय है मैं जब पांच साल का था तब मैंने प्रभू को मुक्ते दाता के रूप में ग्रहन किया आज भी मेरे जीवन में वो खुशी और वो confidence है इस सभा में ऐसे कई भाई बहन है जिनोंने प्रभू को मुक्ते दाता के रूप में ग्रहन किया इनके जीवन में वो निश्चे है कि हाँ मैं प्रभू की संतान हूँ, मुझे नए जीवन मिला है। पहली बार जो लोग इस संदेश को सुन रहे हैं, वे लोग इस बात को समझ लें कि ये नए जीवन आपको प्रभू एक उपहार के रूप में देना चाते हैं और इस कारण इस नए जीवन को पाने के बाद ही यहां से जाएं। आप कहेंगे शास्त्रे सर मैं पहली बार यह सुन रहा हूँ या एक दो बार सुन लिया बात कुरी तरह से समझ में नहीं आई। कोई बात नहीं है। आपको ये बात विस्तार से समझने के लिए मैं यहां आया हूँ, यहां भाई जेफरी आये हैं और कई भाई बहन लोग इसलिए आये हैं, हमारे पास आईए, हमसे बोलिए कि आप समझना चाहते हैं, हम समय लेकर डीचल में आपको समझाएंगे जिससे कि इन बातों को समझ कर आप प्रभु ईशु को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन करके इस नई जीवन को पा सकें, आज प्रभु ने जो मौका दिया है, उसके लिए मैं प्रभु का शुक्र गुजार हूँ, आज जो लोग पहली बार आएं हैं, उनसे मेरा निरोदे आते रहिए, आत्मिक जीव में इस तरह से सत्सन हम सब को बहुत अधिक अनुगर देता है, खास कर जब अपने घर-बार को छोड़कर हजारों किलोमिकर दूर नौकरी करते हैं, तब एक अच्छा सा सत्सन जिसमें आप नियमित रूप से जाते हैं, यह आपके आत्मिक जीवन को बहुत अधिक प्रभु आप सब की मदद करें, जै मसीद प्रिया दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जानसंसी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुगरह मिला होगा, शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवम भाशा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं, उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पार्ठ्यमला को सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है, इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें, उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें, बस, हो गया काम, अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी, इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधि प्रोचसाहन देता है, जै मसीह की